हे गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल SHRUTI CLASSES पर। आज के इस वीडियो में हम कक्षा चार का क्लास फोर्थ के ईवीएस का सेकंड पार्ट करेंगे, ठीक है। सेकंड वीडियो है हमारा क्लास फोर्थ के ईवीएस का। तो फर्स्ट पार्ट अगर आपने ना देखा हो तो वो प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा, ताकि इसके पहले के पॉइंट जो हमने कवर किए हैं वो आप ध्यान रखें और पढ़ सकें। अब यहाँ के आज के वीडियो में हम चलिए शुरू करते हैं। पहला टॉपिक हमारा क्या है, राजस्थान जोधपुर खेजड़ली गांव। आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे, राजस्थान जोधपुर के बारे में, जिसमें कौन सा गांव है, खेजड़ली गांव। अब देखिए इसमें क्या कह रहा है। पहला पॉइंट है, राजस्थान के इस खेजड़ली गांव में खेजड़ी के बहुत से पेड़ थे, ठीक है। ये पहली बात तो खेजड़ली गांव है कहाँ पर, राजस्थान में है। अब पूछा जाए अगर खेजड़ली गांव कहाँ पर है तो राजस्थान में है, ठीक है। में खेजड़ी के बहुत से पेड़ थे। खेजड़ली गांव में खेजड़ी के पेड़ पाए जाते हैं, ठीक है। खेजड़ली खे, खेजड़ली से आपको खेजड़ी वर्ड ध्यान रखना है। राजस्थान के इस खेजड़ली गांव में खेजड़ी के बहुत से पेड़ थे। खेजड़ी गांव के लोग पेड़ों को कटने से बचाने के लिए 300 साल पहले पेड़ों से चिपक कर खड़े हो गए थे। खेजड़ी गांव के जो लोग थे वो पेड़ों को कटने से बचाने के लिए 300 साल पहले, ठीक है, 300 साल पहले की बात है, जब पेड़ काटा जाता था तो खेजड़ली गांव के जो लोग थे वो पेड़ों से चिपक कर खड़े हो जाते थे ताकि पेड़ ना कटने पाए, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या कह रहा है, आज 300 साल के बाद भी यहाँ के लोग जो बिश्नोई कहलाते हैं, 300 साल के बाद इस खेजड़ली गांव के लोग क्या कहलाते हैं, बिश्नोई कहलाते हैं, पेड़ों और जानवरों की रक्षा करते हैं, ठीक है। 300 साल पहले की बात जो थी वो वहाँ के लोग जो थे वो पेड़ों को कटने से बचाने के लिए पेड़ से चिपक कर खड़े हो जाते ताकि कोई काट ना पाए। लेकिन अब 300 साल के बाद भी यहाँ के लोग जिनको हम बिश्नोई कहते हैं, जो कि बिश्नोई कहलाते हैं, पेड़ों और जानवरों की रक्षा करते हैं, ठीक है। रेगिस्तान में होते हुए भी यह इलाका हरा भरा है, जानवर बिना किसी डर के इधर उधर घूमते हैं, ठीक है। रेगिस्तान में है ये इलाका, लेकिन फिर भी रेगिस्तान में होते हुए भी ये इलाका हरा भरा है और जानवर बिना किसी डर के इधर उधर घूमते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ऊपर हमने पढ़ा था खेजड़ली गांव के बारे में, जहाँ पर खेजड़ी के पेड़ पाए जाते थे। अब हम स्पेशली खेजड़ी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए खेजड़ी के बारे में क्या कहा जा रहा है, यह पेड़ रेगिस्तानी इलाकों में खूब पाया जाता है, ठीक है। खेजड़ी का पेड़ कहाँ पाया जाता है, रेगिस्तानी इलाकों में पाया जाता है। और अगर प्रॉपर जगह की बात की जाए तो कहाँ पाया जाता है, राजस्थान में पाया जाता है, ठीक है।
में खूब पाया जाता है, इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। इस पेड़ को, खेजड़ी पेड़ को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है इस पेड़ की छाल दवा के काम आती है, ठीक है। खेजड़ी पेड़ की जो छाल होती है वो किसके काम आती है? दवा के काम आती है। और इसकी लकड़ी में कभी कीड़ा नहीं लगता है। और खेजड़ी का जो पेड़ है, इस पेड़ की जो लकड़ियां होती हैं उसमें कभी भी कीड़ा नहीं लगता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है पेड़ की कलियां, पेड़ की फलियां सब्जी के काम आती हैं, ठीक है। पेड़ की जो फलियां हैं वो किसके काम आती हैं? सब्जी के काम आती है। पत्तियां वहां रहने वाले जानवर खाते हैं और इस पेड़ की छाया में बच्चे खेलते हैं। अब देखिए पेड़ के बारे में कहा गया, पेड़ की जो फलियां हैं वो सब्जी के काम आती है, ठीक है। पत्तियां वहां रहने वाले जानवर खाते हैं, ठीक है। पत्ती को कौन खाते हैं? जानवर खा, जानवर खाते हैं। और इस पेड़ की छाया में बच्चे खेलते हैं। देखिए इस पेड़ से कितना फायदा होता है। अब नेक्स्ट पॉइंट थोड़ा सा इस पेड़ से अलग का है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? अनीता कुशवाहा। अनीता कुशवाहा को क्या कहा गया है? चमकता सितारा कहा गया है, यानी कि गर्ल स्टार कहा गया है, ठीक है। किसको कहा गया है? अनीता कुशवाहा को कहा गया है। याद रखिएगा, अनीता कुशवाहा को चमकता सितारा कहा गया, यानी कि गर्ल स्टार नाम दिया गया है। चमकते सितारे उन साधारण लड़कियों की असाधारण कहानियां हैं जिन्होंने स्कूल जाकर अपनी जिंदगी बदली। चमकते सितारे का, चमकते सितारे ये वर्ड क्यों दिया गया है? ये उन साधारण लड़कियों की असाधारण कहानी की वजह से दिया गया है जिन्होंने क्या किया है, स्कूल जाकर अपनी जिंदगी बदली है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा बिहार मुजफ्फरपुर में लोचाहा गांव के बारे में, ठीक है। अब देखिए इसके बारे में क्या कहा गया है। इस इलाके में लीची के पेड़ बहुत पाए जाते हैं। इस इलाके में क्या पाए जाते हैं? लीची के पेड़ पाए जाते हैं। मुजफ्फरपुर जो है ना, यहाँ पर सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? लीची का पेड़ पाया जाता है, ठीक है। लीची सबसे ज्यादा मुजफ्फरपुर में यानी कि बिहार में ही पाया जाता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, लीची के फूल मधुमक्खियों को बहुत लुभाते हैं, इसलिए इस क्षेत्र के लोग मधुमक्खी पालन कर शहद बनाने का काम करते हैं। लीची के जो फूल होते हैं वो मधुमक्खियों को बहुत लुभाते हैं, ठीक है, मधुमक्खियों को बहुत पसंद आते हैं, इसलिए क्षेत्र के लोग मधुमक्खी पालन कर शहद बनाने का काम करते हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा इन पॉइंट्स को। नेक्स्ट पॉइंट है, मधुमक्खी पालन का सरकारी कोर्स भी होता है, ठीक है। मधुमक्खी पालन का सरकारी कोर्स भी होता है, ठीक है। आपको क्या पता था ये बात कि मधुमक्खी पालने का एक सरकारी कोर्स भी होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, अक्टूबर से दिसंबर मधुमक्खी के अंडे देने का समय होता है। मधुमक्खी के अंडे देने का समय क्या होता है? अक्टूबर से दिसंबर होता है। ये सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं एग्जाम्स में, ध्यान रखिएगा।
मधुमक्खी के अंडे देने का समय क्या होता है? अक्टूबर से दिसंबर तक। और मधुमक्खी पालन शुरू करने का उपयुक्त समय भी माना जाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में, मधुमक्खी पालन शुरू करने का या मधुमक्खी पालन का समय क्या होता है? तो अक्टूबर से दिसंबर होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट पॉइंट है, लीची के फूल फरवरी में खिलते हैं, ठीक है। लीची के फूल कब खिलते हैं? फरवरी में खिलते हैं। एक मधुमक्खी बक्से से 10 किलो शहद प्राप्त होता है, ठीक है। एक मधुमक्खी का बक्सा अगर लिया जाए तो उससे कितना शहद प्राप्त होता है? 10 किलो का शहद प्राप्त होता है। अब नेक्स्ट देखिए किसके बारे में बात की जा रही है, मधुमक्खी के छत्ते के बारे में बात की जाती है। यहाँ पे है, हर छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है जो अंडे देती है, ठीक है। हर मधुमक्खी छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है जो अंडे देती है। तो अंडे देने का काम किसका होता है? रानी मधुमक्खी का होता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है, छत्ते में कुछ नर मधुमक्खी भी होते हैं जो एक काम छोड़कर और कोई काम नहीं करते हैं, ठीक है। हाँ, छत्ते में कुछ नर भी होते हैं, नर मधुमक्खी भी होते हैं जो कि एक काम सिर्फ करते हैं, बाकी कोई काम नहीं करते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या कह रहा है, छत्ते में बहुत सारी काम करने वाली मधुमक्खियां भी होती हैं, यह दिन भर काम करती हैं, शहद के लिए फूलों का रस भी यही ढूंढती रहती हैं, ठीक है। बहुत सारी काम करने वाली मधुमक्खियां भी होती हैं, दिन भर काम करती हैं, शहद के लिए फूलों का रस भी यही ढूंढ कर लाती हैं और अंडे देने का काम करती हैं रानी मधुमक्खी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या है, जब किसी मधुमक्खी को रस मिल जाता है तो वह एक तरह का नाच करती हैं, ठीक है। जब किसी मधुमक्खी को रस मिल जाता है तो क्या करती हैं, एक तरह का नाच करती हैं, जिससे दूसरी मधुमक्खियों को पता चल जाता है कि रस कहाँ पर है, ठीक है। जब किसी मधुमक्खी को रस मिल गया तो वो क्या करती है, वो नाचने लग जाती हैं। जब वो नाचने लगती हैं तो कोई दूसरी मधुमक्खियों को ये पता चल जाता है, मतलब ये एक तरीका है दूसरों को पता चलाने का कि हाँ रस यहाँ पर है, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है, काम करने वाली मधुमक्खियां इसी रस से शहद बनाती हैं। जो काम करने वाली मधुमक्खियां हैं वो इसी रस से शहद बनाती हैं। छत्ता बनाने का काम भी इन्हीं का होता है, ठीक है। छत्ता बनाने का काम भी इन्हीं का होता है। समझ में आ गई बात, किनका होता है, काम करने वाली मधुमक्खियों का होता है। फिर नेक्स्ट है, बच्चों को पालने का काम भी इन्हीं बेचारी काम करने वाली मधुमक्खियों का होता है। अब देखिए ये जो काम करने वाली मधुमक्खियां हैं ना, इनका कितनी सारे काम है। छत्ता बनाने का काम है, फूलों से रस ढूंढ कर लाने का काम है, बच्चों को पालने का काम है। रानी मक्खी केवल अंडे देती है, और जो रानी मक्खी है वो केवल और केवल अंडे देती है, ठीक है। समझ में आ गई बात। यहाँ पर मधुमक्खियों में भी किसके किसके बारे में बताया गया है। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पर है चींटियां, दीमक और ततैया, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे चींटियां, दीमक और ततैया के बारे में।
यहाँ पे कह रहा है चींटियां भी मिलजुल कर रहती हैं। चींटियां भी कैसे रहती हैं? मिलजुल कर रहती हैं, दोस्तों की तरह रहती हैं। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है चींटियों का काम बटा रहता है। अब देखिए चींटियों में कैसे काम होता है, ऊपर हमने देख लिया कौन सा काम किसका होता है, ठीक है। रानी मधुमक्खी का क्या होता है, काम करने वाली मधुमक्खियों का क्या होता है, नर मधुमक्खी का काम क्या होता है, वो सभी हमने देख लिया। अब यहाँ पर हम चींटियां, दीमक और ततैया का काम देखेंगे। अब यह है कि ये लोग मिलजुल कर रहती हैं, चींटियों का काम बटा रहता है। कैसे बटा होता है? यहाँ पर एक होती है रानी चींटियाँ, एक होती हैं सिपाही चींटियाँ और एक होती हैं काम करने वाली चींटियाँ, ठीक है। अब यहाँ पर रानी मधुमक्खी काम थी अंडे देती थी, यहाँ पर उसी तरह से रानी चींटियाँ जो होंगी वो अंडे देंगी, ठीक है। सिपाही चींटियाँ जो होंगी वो बिल का ध्यान रखेंगी। अब सिपाही चींटियाँ हैं तो सिपाही का काम क्या होता है? ध्यान रखना होता है किसी चीज़ का, तो सिपाही चींटियाँ का काम क्या है? बिल का ध्यान रखना। काम करने वाली चींटियों का काम क्या है? भोजन ढूंढकर बिल तक लाती हैं, ठीक है। जो काम करने वाली चींटियां हैं वो भोजन ढूंढकर बिल तक लाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या कह रहा है, दीमक और ततैया भी समूह में रहते हैं। ये ऊपर बात की गई थी हमें चींटियों के बारे में, अब यहाँ पर बात की गई है दीमक और ततैया के बारे में। दीमक और ततैये भी समूह में रहते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या कहा जा रहा है, गांधी धाम, अहमदाबाद या फिर वलसाड, ये जगह कहाँ पर पाया जाता है? तो ये गुजरात में पाया जाता है, ठीक है। ये अलग से पूछा जाता है गांधी धाम कहाँ पाया जाता है, तो गुजरात में पाया जाता है। वलसाड कौन सी जगह है, कहाँ की जगह है, तो गुज-, गुजरात की में पाई जाती है, ठीक है। वलसाड एक जगह है जो कि गुजरात में है। इसी तरह से अहमदाबाद भी कहाँ पाया जाता है, तो गुजरात में है। अब नेक्स्ट है कोझिकोड, तो कोझिकोड कहाँ पाया जाता है? केरल में पाया जाता है, ठीक है। कोझिकोड कहाँ पाया जाता है, कौन सी जगह है? केरल में एक जगह है। अब नेक्स्ट है मडगांव, मडगांव कहाँ पाया जाता है? गोवा में पाया जाता है और गोवा में ही लाल मिट्टी भी पाई जाती है। तो ध्यान रखिएगा गांधी धाम, अहमदाबाद या वलसाड गुजरात की जगह है, कोझिकोड केरल में पाया जाता है, केरल की जगह है, मडगांव गोवा में पाया जाता है, ठीक है। मडगांव कहाँ का गांव है? गोवा का गांव है, गोवा का गांव है। तो अब चलिए आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही रखते हैं, अगली वीडियोस में हम नेक्स्ट पॉइंट्स भी पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you guys, bye bye.